Good morning student, my name is Ramandeep Kaur. ये लेक्चर है आपका मैनेजरियल economics का। आज हम अपने इस लेक्चर में जो monopoly का टॉपिक हमने स्टार्ट किया उसमें देखेंगे कि हम monopoly की मार्केट में प्राइस equilibrium कैसे डिटरमिन करेंगे, ठीक है। <clears throat> तो जैसे परफेक्ट कंपटीशन में करते, ठीक है जी, कॉम्पिटिटिव फर्म में था, वैसे ही मोनोपोलिस्ट जो है वो ट्राई करता है कि वो अपना मैक्सिमाइज करे अपना प्रॉफिट। तो मोनोपोलिस्ट जो है वो equilibrium में तभी होगा जब वो प्रोड्यूस करेगा इतना अमाउंट ऑफ आउटपुट जो उसको मैक्सिमम टोटल प्रॉफिट जो है दे, ठीक है। तो मोनोपोलिस्ट <clears throat> इन equilibrium में होगा शॉर्ट रन में पीरियड में, जब वो लॉसेस जो है इनकर उसको लॉसेस होते हैं तब भी वो थोड़ा सा equilibrium में होता है। तो monopoly में हम जो equilibrium है, प्राइस डिटरमिन है, वो दो डिफरेंट कंडीशन के <clears throat> है ना, दो डिफरेंट कंडीशंस के बेसिस पर अचीव कर सकते हैं कि यहाँ पर मार्जिनल रेवेन्यू है वो इक्वल होगा मार्जिनल कॉस्ट के, और मार्जिनल कॉस्ट जो है वो एम मार्जिनल रेवेन्यू को नीचे से कट करेगी, ठीक है। तो टू अप्रोचेस है जिससे हम डिटरमिन कर सकते हैं monopoly में प्राइस, तो वो है total revenue and marginal cost approach and marginal revenue and marginal cost approach. तो फर्स्ट देखते हैं total revenue and total cost approach कि मोनोपोलिस्ट जो है वो अर्न मैक्सिमम प्रॉफिट अर्न करेगा जब जो T R total revenue and total cost का डिफरेंस जो है वो मैक्सिमम होगा। तो जब वो डिफरेंट प्राइसेस जो है फिक्स करेगा मोनोपोलिस्ट, तो वो ट्राई करेगा कि वो एक लेवल ऑफ आउटपुट फाइंड करे जहाँ पर T R and T R T C में डिफरेंस जो है वो मैक्सिमम होगा। तो जो लेवल ऑफ आउटपुट है where the difference between T R and T R is maximum, वो क्या हो जाएगा, हमारा equilibrium पॉइंट हो जाएगा। वहाँ पर हम अपना प्राइस जो है वो डिटरमिन कर पर, कर पाएँगे, ठीक है। इसको हम ये डायग्राम के थ्रू देखते हैं, ठीक है जी। फिगर टू में देखिए कि टोटल कॉस्ट कर्व टीसी जो ये देखिए, ये टीसी जो है वो टोटल कॉस्ट कर्व है, ये टीआर जो है वो टोटल रेवेन्यू कर्व है। टीआर जो कर्व है वो यहाँ ओरिजिन से स्टार्ट हो रही है, जीरो से स्टार्ट हो रही है। इसका मतलब क्या है कि <clears throat> जब हमारे पास कोई भी लेवल ऑफ आउटपुट नहीं होगी, हमारी आउटपुट नहीं होगी, तो हमारा जो <clears throat> total revenue है वो भी ज़ीरो ही होगा, ठीक है जी। तो टीसी जो है वो यहाँ से स्टार्ट हो रही है। इसका मतलब क्या है कि ये रिफ्लेक्ट करता है कि अगर हमारे पास प्रोडक्शन ना भी हो, हम प्रोड्यूस नहीं भी कर रहे कुछ, फिर भी जो है वो फर्म उसको कुछ फिक्स्ड कॉस्ट्स हैं जो उसको वियर करनी ही पड़ती हैं, ठीक है। तो total profit of the firm जो है वो ये देखिए टीपी, ये है हम फर्म का टोटल प्रॉफिट। तो ये जो है वो नीचे से स्टार्ट हो रहा है, आर पॉइंट से स्टार्ट हो रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ठीक है जी, इसका मतलब ये है कि जो फर्म स्टार्टिंग में फर्म को कुछ नेगेटिव प्रॉफिट जो है वो फेस करने पड़ते हैं। Now as the firm increases production, ठीक है, जब अब देखिए फर्म अपनी प्रोडक्शन जो है वो इंक्रीज कर रही है तो टी आर जो है वो ये देखिए टी आर जो है वो इंक्रीज होना स्टार्ट कर रहा है, ठीक है।
बट इसमें टी आर जो है वो लेस देन है, बट स्टार्टिंग में टी आर जो है वो लेस वो लेस देन है टी सी से, ठीक है जी। देखिए टी सी ऊपर है और टी आर कर्व जो है वो नीचे है, तो इसका मतलब क्या है कि टी आर जो है वो कम इंक्रीज हो रहा है as compare to total cost, ठीक है। तो यहाँ पर जो आर सी पॉइंट है इसलिए वो R C of T P curve reflect that firm is incurring losses. तो जो आर सी पॉइंट है ये बता रहा है कि फर्म यहाँ पर अभी फर्म को लॉसेस हो रहे हैं। M point at point M, ये देखिए पॉइंट एम यहाँ पर दोनों curve T C and T R जो है वो एक दूसरे को टच कर रहे हैं, इंटरसेक्ट कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ टोटल रेवेन्यू जो है वो टोटल हमारी कॉस्ट के इक्वल हो गया, ठीक है जी। टोटल रेवेन्यू और टोटल कॉस्ट हमारे जो है वो इक्वल हो गए। ये शो करता है कि फर्म अब ना तो फर्म को कोई प्रॉफिट हो रहा है ना ही कोई लॉस हो रहा है। तो पॉइंट एम जो है उसको हम बोलेंगे ब्रेक इवन पॉइंट, ठीक है जी। When firm produces more than point E M, अगर फर्म एम से आगे और प्रोड्यूस कर रही है तो टी आर जो है वो ज़्यादा हो जाएगा टी सी से। तो टी आर यहाँ से हमारा ज़्यादा हो जाएगा टी सी से। ये देखिए एम के बाद अगर कुछ और प्रोड्यूस करी है तो टोटल कॉस्ट यहाँ नीचे चले गई, बट जो हमारी टोटल रेवेन्यू है वह ऊपर जा रही है, ठीक है जी। इसलिए टोटल रेवेन्यू कर्व जो है वो टी सी से ज़्यादा है। T R will be more than T C, ठीक है जी। तो टोटल प्रॉफिट कर्व जो है वो वो भी ऊपर जाना, ठीक है, अपवर्ड की तरफ जा रही है अब। It shows that firm is earning profit, कि यहाँ पर फर्म को क्या हो रहा है, प्रॉफिट, ठीक है। तो नाउ जो टीपी कर्व है वो एक पॉइंट ई पर रीच कर गई। यहाँ पर क्या हो रहा है, अर्निंग मैक्सिमम प्रॉफिट। तो this amount of output will be termed as equilibrium output. तो ये जो है हमारा ओ क्यू जो है वो equilibrium आउटपुट होगी। यहाँ पर हमें मैक्सिमम प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है जी, मैक्सिमम प्रॉफिट हो रहा है इस पॉइंट पर, ठीक है जी। तो ये था total cost and total revenue approach, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है marginal revenue and marginal cost approach. इस marginal revenue and marginal cost approach के अकॉर्डिंग क्या है कि मोनोपोलिस्ट equilibrium में तभी होगा जब वो दो कंडीशंस फुलफिल करेगा। फर्स्ट कि एमसी जो है वो होगी हमारी एमआर के इक्वल, और जो एमसी कर्व है वो एमआर को नीचे से कट करेगी, ठीक है जी। ये देखिए नीचे से कट करेगी, ठीक है। मान लीजिए ये हमारी एम आर कर्व है और ये हमारी, ठीक है जी, एम आर कर्व है, ये हमारी एम सी कर्व है, तो ये नीचे से कट करनी चाहिए, ठीक है जी। तो इसको हम दो पीरियड में डिटरमिन कर सकते हैं, शॉर्ट रन पीरियड में एंड लॉन्ग रन पीरियड में, ठीक है जी। Short run equilibrium under monopoly कैसे होगा कि इसमें क्या होता है कि शॉर्ट रन में क्या होता है कि जो मोनोपोलिस्ट है उसको जो प्लांट एग्जिस्ट प्लांट है उसी में काम करना पड़ेगा। वो किसी भी है ना फिक्स फैक्टर को चेंज नहीं कर सकता, प्लांट मशीनरी को वो चेंज नहीं कर सकता। इसलिए मोनोपोलिस्ट को सिर्फ और सिर्फ कुछ वेरिएबल फैक्टर हैं जिनको वो चेंज कर सकता है। इस पीरियड में जो मोनोपोलिस्ट है वो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट भी होते हैं, उसको लॉसेस भी होते हैं एंड नॉर्मल प्रॉफिट्स भी होते हैं। तो ठीक है, ये तीन पॉसिबिलिटीज़ होती हैं जिसकी वजह से हम equilibrium जो है वो डिटरमिन कर पाते हैं। तो फर्स्ट हमारे पास है सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। तो सुपर नॉर्मल प्रॉफिट में क्या होता है, प्राइस कैसे डिटरमिन होता है, अगर एवरेज कॉस्ट जो है वो ज़्यादा होती है, ठीक है जी। If the price determined by the monopolist is more than average cost, कि जो प्राइस उसने डिटरमिन किया वो एवरेज कॉस्ट से ज़्यादा है, तो हमें क्या होंगे, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होंगे। तो तो जो मोनोपोलिस्ट है वो प्रोड्यूस कर सकता है आ, <clears throat> जब इस लेवल तक प्रोड्यूस कर सकता है जब एमसी जो है एमआर के इक्वल आ जाती है, तो ये जो लेवल होता है वो आउटपुट हमारी equilibrium जो है वो डिटरमिन करता है, ठीक है। तो इसको हम फिगर की हेल्प से समझते हैं, इस डायग्राम की हेल्प से। तो ओ एक्सिस पर हमारे पास आउटपुट है, ओ ओ वाई एक्सिस पर हमारे पास प्राइस है, ठीक है जी। तो जो ये है एस ए सी, ये है हमारी शॉर्ट रन एवरेज कॉस्ट, और जो है एस एम सी ये है हमारी शॉर्ट रन मार्जिनल कॉस्ट। तो जो ए आर है एवरेज रेवेन्यू और ये है एम आर वो है हमारा मार्जिनल रेवेन्यू, ठीक है जी। तो the monopolist is in equilibrium at point E, इस पॉइंट इस पॉइंट पर equilibrium में है क्योंकि यहाँ पर एम आर जो है वो ए सी के है ना, एम आर जो है वो ए आर के इक्वल्स है, ठीक है जी। और सॉरी जो एम आर है वो एम सी के इक्वल है, ठीक है जी। और जो है एम सी वो इंटरसेक्ट कर रही है, उसको नीचे से कट कर रही है, ठीक है जी। तो इस लेवल पर हमारी equilibrium जो है वो होगी, प्रोड्यूस करेगा ओ क्यू लेवल पर आउटपुट पर, ठीक है जी। और प्राइस क्या होगा हमारा एस क्यू वन, ठीक है जी, विच इज़ मोर देन, जो कि ज़्यादा है एवरेज कॉस्ट से। तो यहाँ पर हमें क्या हो रहे हैं, नॉर्मल सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। तो ये जो शेडेड आइडिया एरिया है वो हमारा है सुपर नॉर्मल प्रॉफिट का, कि यहाँ पर हमारी एवरेज रेवेन्यू जो है वो एवरेज कॉस्ट से ज़्यादा है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास नॉर्मल प्रॉफिट। जब नॉर्मल प्रॉफिट शॉर्ट रन में कब होते हैं, जब जो हमारी एवरेज रेवेन्यू होता है वो इक्वल होती है हमारे average revenue is equals to average cost के इक्वल्स होती है, तो वहाँ पर हमें नॉर्मल प्रॉफिट जो है वो अक्कर होते हैं। तो फिगर टू में, फिगर फोर में देखिए कि equilibrium पॉइंट जो है वो ई है, ये देखिए equilibrium पॉइंट ई है। Here marginal cost is equal to marginal revenue, ठीक है जी, जो भी हमने पहले ही बताया है कि वो नीचे से कट कर रही है उसको इक्वल भी है, और फर्म जो है वो ओ एम लेवल पर प्रोड्यूस करेगी, ओ एम लेवल पर आउटपुट जो हमारी एवरेज कॉस्ट जो है वो टच कर रही है एवरेज रेवेन्यू को पॉइंट पी पर, ठीक है जी, पॉइंट पी पर वो टच करिए। देयरफॉर जो प्राइस हमारा होगा वो होगा price O R is equal to average cost. यहाँ पर प्राइस जो हमारा है वो एवरेज कॉस्ट के इक्वल है, तो हमें monopoly मार्केट में क्या हो रहा है, नॉर्मल प्रॉफिट्स। लास्ट है मिनिमम लॉसेस। जब हमारी एवरेज कॉस्ट जो है वो ज़्यादा हो जाती है एवरेज रेवेन्यू से, तब हमें नॉर्मल प्रॉफिट जो है वो अकर्स होते हैं, ठीक है जी। तो <clears throat> ये चीज़ जो है वो डिप्रेशन की वजह से हो सकती है, डिमांड को फॉल होने की वजह से हो सकती है, ठीक है। तो इसको हम ये डायग्राम के थ्रू इसको मैं एक्सप्लेन कर देती हूँ, ठीक है आपको, कि मोनोपोलिस में equilibrium पॉइंट जो है वो ई पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर जो है E at point E one यहाँ पर क्या होता है कि जो मार्जिनल कॉस्ट है वो इक्वल है मार्जिनल रेवेन्यू के, वो टचेस करी है O M level O M level पर आउटपुट को। O M level of output पर equilibrium प्राइस जो मोनोपोलिस्ट फिक्स करता है वो है हमारा ओ पी वन जो टच यहाँ पर एवरेज जो वेरिएबल कर्व है, ये देखिए एवरेज वेरिएबल कर्व टच कर रही है ये वाली, ठीक है जी, टचेस कर रही है ए आर कर्व को एट this point पर। तो ये सिग्निफाई करती है कि फर्म जो है only will get only average variable cost from the prevailing price, इससे उनको एवरेज वेरिएबल कॉस्ट ही मिली। तो ओ पी प्राइस जो है वो वहाँ पर हमें लॉसेस जो है वो बियर करने पड़ेंगे, ठीक है जी। तो यहाँ पर जो एरिया है वहाँ हमें लॉसेस हो रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हमारी एवरेज रेवेन्यू जो है वो लेस देन है एवरेज कॉस्ट से, in other word average cost यहाँ पर हमारी ज़्यादा है, ठीक है। तो नेक्स्ट है long run equilibrium under monopoly. तो लॉन्ग रन पीरियड कहाँ होता है, जहाँ पर हम जो अपने जो फैक्टर्स हैं उनको चेंज कर सकते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स को अपनी मर्जी से हम अपना प्लांट चूज़ कर सकते हैं जो मोस्ट अप्रोप्रिएटली हो हमारे लिए, साइज़ है ना उसको हम चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर equilibrium जो है वो अटेंड होगा उस लेवल पर यहाँ मार्जिनल रेवेन्यू कर्व जो लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट को कट करेगी। तो वो फिगर सिक्स में बताया है यहाँ, ठीक है जी। इसको मैं आपको फिगर की हेल्प के थ्रू समझा देती हूँ, ठीक है। इनमें देखिए कि equilibrium point, equilibrium O M level of output, O M level जो है वो equilibrium पॉइंट है। इस लेवल पर क्या है कि आउटपुट जो है वो marginal revenue level of output, marginal revenue जो है वो इक्वल है लॉन्ग रन मार्जिनल कॉस्ट के, ठीक है जी। मोनोपोलिस्ट फिक्स प्राइस करता है ओ पी पर, ठीक है जी। तो जो एच एम है, ये एच एम जो है वो हमारी क्या है, लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट, ठीक है जी। तो प्राइस ओ पी जो है वो ज़्यादा है, ओ पी प्राइस जो है हमारा ज़्यादा है लॉन्ग रन एवरेज कॉस्ट से। तो यहाँ पर हमें क्या हो रहा है, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट की हमारा जो प्राइस है वो ज़्यादा है हमारी एवरेज कॉस्ट है, तो यहाँ पर हमें सुपर नॉर्मल प्रॉफिट होंगे। तो जो भी ये शेडेड आइडिया है, एरिया है ये वाला, तो ये हमारा क्या है, प्रॉफिट, ठीक है जी, सुपर नॉर्मल प्रॉफिट। तो होप क्लास आपको ये सारा डायग्राम्स, ये सारी एक्सप्लेनेशन समझ आ गई होगी। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम होगी monopoly के टॉपिक में तो आपने मेरे से पूछ लेना है। कल हम हमारा जो नेक्स्ट मार्केट स्ट्रक्चर होगी उसके बारे में पढ़ेंगे। Thank you class.